Subscribe to my channel for latest beauty tips and also press bell icon for my new update. Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Navratri makeup look सीरीज़ के अंदर थर्ड makeup look. तो इसमें मैंने silver smoky glittery eye makeup look किया है जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए देख लेते हैं इस लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया है। इस लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने अपने फेस और लिप्स को ऑलरेडी मॉइस्चराइज कर लिया है। इसके बाद मैं अपने फेस को प्राइम करने के लिए मेबलिन का मास्टर प्राइम Primer लगा रही हूँ। आईब्रो को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे मेबलिन का tattoo studio brow powder use किया है, जिसमें मेरा शेड है 384। इसकी हेल्प से मैं अपने आईब्रो को सेट कर लूँगी। इसके बाद मैं अपना आई मेकअप करूँगी। तो आई मेकअप के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लैक्मे एब्सोल्यूट का वाइट इंटेंस लिक्विड कंसीलर, जिसमें मेरा शेड है ज़ीरो थ्री गोल्डन मीडियम। इसके थ्रू मैं अपने आइज़ को कंसील कर लूँगी। इसके बाद एक ब्रश की हेल्प से कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। कंसीलर लगाने के बाद हमें किसी भी टाइप का पाउडर यूज़ करना चाहिए। मैं यहाँ पे मेबलिन का लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ। इसके थ्रू मैं अपने कंसीलर को सेट कर लूँगी, जिससे कि हमारा आई मेकअप और अच्छा दिखेगा। आई मेकअप के लिए मैं यहाँ पे दो eyeshadow palette का यूज़ कर रही हूँ। फर्स्ट वन है elf eighteen hit wonder and second one है wet and wild. Eye makeup start करने से पहले मैंने यहाँ पे टेप का यूज़ किया है। इसके बाद मैं एक फ्लफी ब्रश का यूज़ करूँगी और वेट एंड वाइल्ड की किट में से लाइट शेड वीस कलर लेके मैं अपने क्रीज एरिया पर अप्लाई करूँगी। इसके बाद आपको ब्रश में कलर लेके एकदम धीरे धीरे अपने क्रीज एरिया पर ब्लेंड करना है, जिससे कि वो हमारी आईज़ पर एकदम इवनली लग जाए। इसके बाद मैं सेम पैलेट में से ब्लैक कलर पिक कर रही हूँ और इसको अपने आउटर थर्ड पर अप्लाई करूँगी। इसके बाद आपको एक स्मॉल ब्रश लेना है और उसकी हेल्प से आपको अपने आउटर थर्ड पर इसको अप्लाई करना है और धीरे धीरे उसको स्प्रेड भी करते जाना है। इसके बाद आपको एक फ्लफी ब्रश लेना है और उसकी हेल्प से इन दोनों शेड को अच्छे से ब्लेंड करना है, जिससे कि ये दोनों शेड हमारी आई पर एकदम इवनली दिखें। इसके बाद मैंने एल्फ का 18 हिट वंडर पैलेट का यूज़ किया है। यहाँ से मैंने सिल्वर शेड पिक किया है। इसको मैं अपनी फिंगर की हेल्प से अपने लिड पर अप्लाई करूँगी। इसके बाद मैंने एक छोटा सा थिन ब्रश का यूज़ किया है। इसकी मदद से मैं हमारे आइज़ के जो कॉर्नर है वहाँ पर भी इस कलर को अप्लाई करूँगी।
इसके बाद मैंने ब्लैक और सिल्वर दोनों सेट को एक ब्रश की हेल्प से अच्छे से मर्ज कर दिया है। इसके बाद मैंने Heng feng का लिक्विड आई शेडो का यूज़ किया है। ये बहुत अच्छा लिक्विड आई शेडो है और ये बहुत जल्दी ड्राई भी हो जाता है। इस आई शेडो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे ए ओ ए के आईलेसेस का यूज़ किया है। आईलेसेस लगाने के बाद मैं यहाँ पे mascara का यूज़ कर रही हूँ। तो mascara के लिए मैंने यहाँ पे मेबलिन का mascara यूज़ किया है। ये बहुत ही अच्छा mascara है, काफ़ी अफोर्डेबल भी है और काफ़ी नेचुरल लुक भी देता है। आईलाइनर के लिए मैं यहाँ पे elf का आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। ये भी काफ़ी अच्छा आईलाइनर है। इसके थ्रू मैं एक सिंपल लाइन ड्रॉ करूँगी। मैंने यहाँ पे कोई विंग लाइन क्रिएट नहीं किया है। यदि आपको विंग लाइनर अच्छा लगता है तो आप विंग लाइनर क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद मेरा आई मेकअप ऑलमोस्ट कंप्लीट होता है। इसके बाद मैं अपना बाकी का फेस मेकअप करूँगी। तो उसके लिए मैं यहाँ पे मेबलिन का फिट मी फाउंडेशन का यूज़ कर रही हूँ। इसके साथ मैं लोरियल का ग्लो इन्हेंसर भी यूज़ कर रही हूँ। इससे हमारे फेस पर नेचुरल ग्लो रहेगा। इन दोनों को आपस में मिक्स करके मैं डॉट डॉट करके अपने फेस पर अप्लाई करूँगी। कंसीलर के लिए मैं यहाँ पे सेम कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। लैक्मे एब्सोल्यूट का white intense liquid concealer use कर रही हूँ। इसको मैं अपनी अंडर आई पर अप्लाई कर लूँगी और ब्रश की हेल्प से मैं इसको ब्लेंड कर दूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पे फाउंडेशन को ब्लेंड कर रही हूँ। इसको आपको अच्छे से इवनली अपने फेस पर ब्लेंड करना है। फाउंडेशन को सेट करने के लिए मैं यहाँ पे मेबलिन का लूज़ पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। इससे मैं अपने फेस को सेट कर लूँगी। इसके बाद मैंने एम्यूज़ का ब्लश यूज़ किया है। इसके थ्रू मैं अपनी चीक पर ब्लश लगा लूँगी। कंटूरिंग के लिए मैंने यहाँ पे वेट एंड वाइल्ड की कंटूर पैलेट का यूज़ किया है। ये बहुत ही अच्छी कंटूर पैलेट है। हाइलाइटर के लिए मैं यहाँ पे वेट एंड वाइल्ड का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ। इसके थ्रू मैं अपने नोज़ के ब्रिज पर, चीक बोन्स पर, फॉरहेड पर और चिन पर अप्लाई करूँगी और ब्रा बोन पर भी आप हाइलाइटर यूज़ कर सकते हैं। लिपस्टिक के लिए मैं यहाँ पे वेट एंड वाइल्ड का लिक्विड लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ, जिसमें मेरा शेड है नाइन ट्वेंटी फाइव बी। इस वीडियो में मैंने अपना हेयर स्टाइल भी आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो हेयर स्टाइलिंग के लिए मैंने अपने बालों को दो सेक्शन में डिवाइड कर लिया है। इसके बाद मैंने एक साइड से थोड़े से बाल लेकर इनको पीछे की तरफ पुश किया है और पिन से अटैच करके आगे की तरफ पुश कर दिया है। तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस टाइप से लुक क्रिएट हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को आपको दोनों साइड करना है।
इसके बाद आप अपने बालों को जैसे मर्जी चाहे वैसे स्टाइल कर सकते हैं। आप ओपन रख सकते हैं, जूड़ा बना सकते हैं या क्लेचर लगा सकते हैं। जिस भी टाइप से आप कंफर्टेबल हो उस टाइप से आप अपने बालों को स्टाइलिंग कर सकते हैं। इसके बाद लुक को कंप्लीट करने के लिए मैंने अपने इयररिंग्स और बिंदी पहनी है। इसके बाद मैंने आगे से अपनी थोड़ी जुल्फ़ें निकाली हैं और यहाँ पे मैंने मांग टीका के लिए अपने इयररिंग का यूज़ किया है। इयररिंग में मैंने एक ब्लैक थ्रेड को अटैच किया है। इसके बाद मैंने मांग टीका के स्टार्टिंग पॉइंट पर एक टेप का यूज़ किया है, जिससे कि जब हम डांस करेंगे तो हमारा मांग टीका एक ही जगह पर सेट रहेगा और वो हिलेगा नहीं। इसके बाद मैंने अपने आगे के बालों को कर्ल कर लिया है और लुक को कंप्लीट करने के लिए मैंने यहाँ लाइनर के थ्रू तीन डॉट बनाए हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये है मेरा फाइनल लुक। होप सो ये लुक आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही और लुक मैं आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye, take care.